हाय फ्रेंड्स, मैं अर्शी और आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सिंपल, हेल्दी और चटपटा सा kofte ka bharta. फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, टेस्टी बहुत है, आप रोटी चावल किसी के भी साथ खा सकते हो। और हाँ, शुरू में मैं सिर्फ आपको kofte ka bharta बताना बता रही हूँ, लास्ट में आपको मैं बता दूंगी कि kofta kaise banate hain, क्योंकि काफ़ी लोगों को kofta बनाना आता होगा या फिर मैंने चैनल पे अपने ऑलरेडी डाल रखा है कोफ्ते का रेसिपी, तो आप इंटरेस्टेड नहीं हो तो वीडियो के लास्ट में आप स्किप कर सकते हो। यहाँ पर शुरू में आप देख लो, मैंने यहाँ पर पाँच फ्राइड कोफ्ते लिए हैं, mutton kofta है ये। और इसके साथ हमें चाहिए होगा एक मीडियम साइज़ के प्याज को आप स्लाइस कर लेना, कोशिश करना कि थोड़ी बारीक बारीक स्लाइस बनाना है आपको। और ये मैंने शुरू में ही आपको दिखाई थी, दो रेड चिली को भून लेंगे हम फ्लेम पर। एक छोटी चमची से हम यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे, यानी सरसों का तेल, और दो हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। और यहाँ पर हमें डालना है थोड़ा सा काला नमक। अब इन सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि जो मिर्ची हमने भून कर डाली है उसको आपको थोड़ा तोड़ कर क्रश करके इसके अंदर मिक्स करना पड़ेगा इस तरह से। और प्याज जो हमने डाला है उसको भी आपको थोड़ा सा क्रश करना पड़ेगा ताकि लच्छेदार बन जाए ये प्याज। तो यहाँ पर प्याज अच्छे से हो चुका है क्रश। अब हमारे पास फ्राई किए हुए कोफ्ते हैं, उनको हम इसके अंदर में तोड़ तोड़ के ऐड कर देंगे। सारे ऐड कर दिए मैंने। थोड़े से फ्रेश वाली धनिया की पत्ती और ये थोड़ा सा नींबू का रस आपको ऐड करना होगा, इससे और ज़्यादा टेस्ट जो है वो इन्हांस हो जाता है। बस इन सारी चीज़ों को आप मिला लो और आपका kofte ka bharta रेडी हो चुका है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, देखने में शायद अच्छा ना लगे बट टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आप नॉनवेज के शौकीन हो तो ये रेसिपी आप ज़रूर एक बार ट्राई करना। इसके अलावा आप इसके अंदर में कैप्सिकम, कैरेट जो भी आपके पास अवेलेबल है वो सब भी ऐड कर सकते हो। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, साथ में अगर आपको kofta ही बनाना नहीं आता है तो मैं लास्ट में आपको यहाँ पर अब दिखा देती हूँ कि kofta आप कैसे बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मटन ले लिया है। इसको आप बूचर से बोलकर कुटवा सकते हो, यानी कि बारीक बारीक कटवा सकते हो, या वो इस तरह से कीमा बनाकर देंगे तो भी इसको आपको एक बार मिक्सर में पीसना पड़ेगा। तो इसको एक बार अच्छे से वॉश कर लो। वॉश करने के बाद पानी को अच्छे से ड्रेन कर लेना है आपको और फिर इसको आपको पीसना है। पानी इसमें नहीं रहना चाहिए। अगर पानी रह जाएगा इसके अंदर में तो वो क्या होगा ना, बाद में कोफ्ते बनाते टाइम पर टूट जाएंगे। तो आपको मिक्सर पॉट में ऐड करना है और यहाँ पर आपको बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। इसको फाइन सा पीस लीजिए आप। तो मैंने यहाँ पर फाइन सा पीस लिया है। अभी मैं दिखा देती हूँ कि आपको कितना बारीक पीसना है। कुछ इस तरह का होना चाहिए।
और अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए प्याज। आप देख लो प्याज थोड़ा आपको बारीक बारीक चॉप करना है। और धनिया की पत्ती ढेर सारी, आधा कप के करीब आप डाल देना। साथ में हरी मिर्च भी मैंने अच्छे से बारीक क्रश करके डाल दिया है। और ये है मस्टर्ड ऑयल दो टेबलस्पून। थोड़े से यहाँ पर आपको मसाले दिख रहे होंगे, धनिया पाउडर एक चमची है, गरम मसाला पाउडर आधी चमची है, रेड चिली पाउडर एक चमची और ज़ीरा पाउडर आधी चमची। इन सारे मसालों को आपको ऐड कर देना है यहाँ पर। और लास्ट में नमक। नमक यहाँ पर थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि कोफ्ते जब पानी अपना रिड्यूस करते हैं तो नमक ऑटोमेटिकली बैलेंस हो जाता है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ओह सॉरी, अदरक लहसुन का पेस्ट मैं शुरू में दिखाना भूल गई थी। अदरक लहसुन का पेस्ट एक चमची ऐड करना है यहाँ पर। और बस ये मटेरियल आपका रेडी है। बस इसको गोल गोल से बॉल्स बनाने हैं आपको। और अब आपको Frying Pan में ऐड करते जाना है। फ्रेंड्स, मैंने काफ़ी लोगों को देखा है कि कोफ्ते में ऑयल की जगह पे बटर यूज़ करते हैं, बट मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मैंने वो भी ट्राई किया हुआ है। ऑयल जो है ना वो मटन के या जो भी आप मीट ले रहे हो उसकी स्मेल को थोड़ा सा कम करती है, लेकिन बटर जो है इन सारी चीज़ों की स्मेल को और इन्हेंस कर देती है। तो मैं कभी रिकमेंड नहीं करती हूँ कि आप इस तरह के कोफ्ते में ऑयल की जगह पे बटर यूज़ करो। लेकिन हाँ, एक शाही कोफ्ता बनता है जहाँ पर ऑयल की जगह पे बटर यूज़ किया जाता है, कभी मैं आपको वो भी बनाकर दिखा दूँगी। इनको आपको मीडियम फ्लेम पर ढक करके पकाते रहना है। तब तक पकाइएगा जब तक कि ये सारा पानी अपना रिलीज़ कर दे और फिर सारा पानी सूख जाए। आप देखो इस तरह से सारा पानी जब सूख जाएगा, that means आपका कोफ्ता जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। इस स्टेज पर भी आप इसको बॉक्स में करके फ्रीज़ में कम से कम तीन से चार दिन के लिए स्टोर कर सकते हो। और अगर आप और चाहते हो बेहतर रहे ये, तो आप इसको फ्राई करके अगर आप स्टोर करोगे तो चार से पाँच या छः सात दिन के लिए भी आप इसको आराम से फ्रीज़ में स्टोर कर सकते हो फ्राई करने के बाद। तो मैं यहाँ पर कोफ्ता फ्राई करके यूज़ करने वाली हूँ। तो मस्टर्ड ऑयल में गर्म कर लेना है आपको मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से, और कोफ्तों को इसके अंदर में फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पर अगर आप घी या बटर में चाहो फ्राई करना तो और अच्छी बात है, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। फ्रेंड्स, ये कोफ्ता मटर आलू टमाटर की सब्ज़ी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल रखी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है, वो ऑथेंटिक देहाती स्टाइल सब्ज़ी है, बट काफ़ी चटपटी सी लगती है। ऊपर मैं लिंक दे दूँगी, आप चाहो तो वहाँ से जाके मेरी उस वीडियो को भी देख सकते हो। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, बाय बाय।